कि नमस्कार स्वागत आप सभी का स्पोर्ट्स लाइव और दचर्चर 24 मीडिया में मैं हूं आपके साथ कुल्दी परजाबती आज हम पोचे एहर गाउ में एहर गाउ में इसलिए पोचे यहां कर यहां के खिलाड़ी रामपाल पैलवांजी बहुत मसूर खिलाड़ी रहे है सरकल कबड़ी के अंदर जिनोंने खेल के अंदर बहुत सारी टीमों से लोहा मनवा चुके है बहुत सारे खिलाडियों के साथ खेल ले है और हर्याना का नाम रोशन किया है मेरे भारत देश का नाम रोशन किया है इंडिया के लिए खेल चुके है जो कि पाकिस्तान के खिला कि इस दुनिया में अपना नाम कर चुके है और आने वाड़े जो खिलाडिया उनके लिए क्या मैसेज देंगे जो युवा है वे आज खेल से क्यों दूर होते जारे बहुत सारे परसंद है आपके दिमाग में और मेरे दिमाग में भी उन सब पर चर्चा करेंगे आज इस गा सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे साथ राम पाल पहलों जी जो हैर गाउं से है अमारे साथ जुड़िया है सबसे पहले दूसर आपका स्पोर्ट्स लाइव और दाचर्चा मीडिया में आपका सब्सक्राइब करता हूं जो इतने अच्छी मोहिम छेट रहे हैं पराणे और ने पलेरों का इंट्रिव ले रहे हैं ताकि जनरेशन में बगवान रुपी जनता में उनको भी याद किया जाता रहे टाइम टाइम पर यह आपका इसके लिए बहुत बहुत दन्यवाद है सर मैं सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल में सुवागत भी करता हूं दूसरी बात में परशन आप से पूछना जाता हूं कि आपने इस गेम के अंदर कब डी के अंदर कैसे शुरुआत करी और कब शुरुआत करी बाइस अब मैं दूसरी कलास में था मैं बिल्कुल छोटा सा था मेरे चाचा जी है राजे राम में के साथ रेस मारने चलिया जाता था मैं स्टेट लेवल का कुछ तिया खिलाड़ी बया हूं उसके बाद में नैसलन खेले ले ले गया आठमी कलास में तो बैस कुछ राजनिति कान वंस लालो चा कुछ भी लाल घणा दिगा तो उसके बाद में प्र मेरे ंतने घण कि जा चिते हैं उसके बाद मैंने हैं तो इस दिनगे और जा कि शषब के बड़िया तो जीुओ के अपने गां से सुरॉत कि दिया किसी और गाहों में जा के खिलते थे नहीं स सर्वाध की थी बाईशाव 영상oriented जी राज मेरे से छोटा वाई यानि लिए उन्हों को भी मैं साथ साथ में दोनों को बहुत ही महनत कराई उन्होंने और अच्छी तरह से खिलाते खिलाते इस मुकाम तक पुछे 2005 में मैं इंडिया के लिए खेल लिया था फस्टाइम संदो जारा मैंने सरुवात की थी तो सर देखो यहीं दर्सक यहीं चाहते हैं कि आम भी उस घराउंड को देखे एक बार जहां प्रैक्टिस करते जहां फिलते दे तो आपसे रिक्वाइश्ट है प्लीज हमें भी इस गराउंड को देख सके और लोगों को दिखा सके बहुत यही वो मिट्टी है जहां से एक हीरा निकला था जो देश के लिए मैडल ले गाया अपने हर्याना के लिए मैडल ले गाया देश का नाम रोशन किया तो प्लीसर आप हमारे साथ चलिये हो ही आपने बात बोल दी बहुत अच्छा कि आप बोलना तो मैं विचार रहा था क्योंकि गुरॉंड का टाइम हो रहा है गुरॉंड का टाइम पाच्छा है खिलाडी को यह उसका जनून सो हो जानगा चलो वहीं चलते हैं गुरॉंड पर जाकर बात करते हैं ठीक है अब तो आप तो आपकी काम्याबी के पिछे सबसे बड़ा हाथ तो अपने घर का होता है जिसमें मेरे सवरोगी पिताजी स्री मिवाशिंग मेरे माताजी वह है बड़े बाइस अतबीर और बाद में तो वाइफ हैंड सारा परिवार हो गया भी पूरे परिवार को गया माता पिता और बाई का सबसे बड़ा योगदान है यह ग्राउंड ज्यार गांगा गरांड है थोड़ा हचल लेते हैं चलते बात करेंगे तो एहर गाउंड यहां और कितने प्रकार के और खेल ले जाते हैं बाइस अब यहां पर एंड बाल बास्केट बाल सरकल को बड़ी नैसलन को बड़ी और जुडो यह चार-पांच ग्राउंड पर रेस के भी अच्छे पले रहे हैं काभी प्लेर वाली भी खेलते हैं आठ नों डाल के गेम करे जात करीम करें बाइस करीब करीब लड़का और बार एंसीट अशसिये करीब बास्केट बाल के बड़े लगे हैं जो इन उब इस तुक जो करते हैं जो मदद करते हैं बचों नैश Hers也是 अङले दॉट करते हैं टिसमें सभी की देख़रे करते हैं तम्हीं हा क्स अवार मत्य करते है हम और अपने राजयस बाई टूर भंड़ रची साहब है फिसे हमारे बढूरे उजवी कम जादा तो नहीं कह सकता है वहां है तो इस ग्राउंड से आप सरकारियत नोग्रिया भी है सर, मुझे कहीं से सुनने में आया था सर, आप भी किसी गवर्मेंट जोपे हो, आप किस गवर्मेंट जोपे हो, बाइस आप मैं 2010 में इंडिया पाकिस्तान सीरिज होई थी, आपको पता होते हैं, पानी पत के अंदर डा चलो मैं कहांगा तो नहीं, फिर मेरे कहनों के गरेजबीन में जूटनी बलता, सब इस्पेक्टरी कोशन अंते हो, मेरे को सिपाइपत पर लगागा तो समय, तो फिर उसके बाद मैं साथ साल करीबे, मधुभन रयाज यह सोगंदर, अब मैं फिलाल, पानी पत वीजलेंस मे किसी और फिल्ड में हो, हाँ जी, हाँ जी, मेरे से छोटा बयानील हो भी इंटरनेशनल है, अपना परवीन बाई है, जो इसी गरूंड से हो पंसाइथ सेक्टरी है, अपना विक्की है, वो भी बेलदार की पोस्ट लेगादा खेल कोट्टे से, शिलू है, वो भी खेल कोट में क्या चीजे माईने रखती है कि ना बंदे को पहले एजुकेशन करने चाहिए, खेल करना चाहिए, देखिए वाईशाब मैं तो एक बात कहना चाहूं, अगर एजुकेशन भी जिन्द की बोत ही जरूरी है, जिकेशन ना होगी, तो क्या करेगा बंदा, देखो मैं ज्य परशन हो रहा है आपके साथ, आज के समय में आप युवा को देखते हो, खेल के मादें, खेल के अंदर भी, कि ना लोग नशे की तरफ जाद बड़ आवादे रहे हैं, इंजेक्शन लगाते हैं, बागते हैं, दोड़ते हैं, तो ये कितना उचीता है, कितना गलत है, कितन हो रहा है, यह कहने का तो नो कहते हैं, सरकल के बड़ आले टिक्के लाम हैं, टिक्केर कोई ला रहा है, आज कल, और बहुत बुरो है, हम मैं तो छोटे बाईयत, जो मेरे तो जुनियर हैं, एक ही परतना करूँगा, अगवे महनत करो, और देशी डाइट खाओ, ताकि मेड जिन्द की ज्यादा लंबी नहीं है, इसे फल तो क्या कूँगा, मैं, इस इंडिया टीम तक का सफर, आपने कैसे तै किया, और किन-किन लोगों आपका साथ दिया, बाई सब से पहले, मैं इंडिया टीम में दो जार पांच में खेल ला था, और श्टेम में आपने कोच्छ संत्री सत्वीर सर्माजी मेरे को खिला के लाए थे, इंडिया टीम में, मगर मेरी जिन्द की असब से एहमोड आया है जो, दो जार नो और दस में, मेरे गुरू जी और मेरे बड़े बाई बड़े बाई बगवान रुपीजिस, को मैं बगवान मानता हू अपनी जिन्द की से बड़ा माज तक साहए थी किसे मान एक इन्सान मै नभी को बात का मतलब है माकर उन भा मतलब सित्ती काम करते हो अगवान कोई मतलब सित्ती काम करते हो सही संत्रा मार्या जी जो और यह विरकभडिय कैडमी सोनी पचलाते हैं उन्होंने मेरा 2010 की सीरीज के लिए ट्रायल उनका तीन मिन्हें पहले भोना अगराम पलके कर रहा भाई मैं भला गुरूजी गराएं था भला भाई अपना इंडिया पाकिस्तान सीरीज करान लाएं अपनी थोड़ी त्यारी कर ले अपनी मैं भला ठीक गुरूजी तो मना खूब मैंनत करी तो उसके बाद ट्रैल होगी आपने पता वाई अब राजनित्ती भी खे लंब हो जाता चाला है तो इस टेम इंडिया टीम की लिस्ट आई उस मेरा नाम नहीं था यह भी सचाई है और यह भी सचाई है कि जो ट्रैल दी थी ना उस ट्रैल मैं मैं ही मैं और एक विकरम पाल वाना पना बूक पर हमना दो अगर कुछ भी ज्यादा चालों कैंड ना कोई में डर भी निके हूं है जो मेरे से पैसे मांग गए थे भाई अग पैसे थे इंडिया टीम में स्लेक्शन करवा देंगे मह भला मैं पैसे देख देवे स्लेक्शन ना करवा तो संत्राम कोज साब ताजिस टैम लिस्टाई मा कोज साब ते ते रा नाम ना पाथा मना कोज साब तो इसे बत उनका मेरीनी हूं कोज साब गाए अगुना यह बात की तिर आज भी मेरे केसे दिश्य हैं तो बाई जब कोई मैंनू सोच के गरता है अक्षोड यार के लाएं कप डिक बूड़ी जब इतनी मैंद कर दो है और कि मारा टाइम में स्लेक्शन नोया तो उसमें तो गंटक पाच्छा मेरे पास फोना है का दिली से अगा आपका इंडिया टीम में स्लेक्शन कोई गल्थ फेमी के कारन कट गया था नो मैं बलाए क्यों मजाग कर रहे हो कालना फेर मजाग होगा था हम पर कोज साब का फोना कि मेरा ता शलीशी होई अग भाई गुरुजिया नं कह दिया तो पका स्लेक्शन है तो जब स्लेक्शन हो आथा मेरा पर मैं भी उनकी उमेदों पर खर्या उतरहा था कुछ सीरिज का मैनो अबदा सीरिज रहा था भाईशब गरुरुजिन भी आई उमीद थी है कि भाई ज अब कर दो है कि वार्श और भी कोई खिला डी है वे किस खेल में थे और उन्हें क्या क्या उपलब दिया आसिल कि वाइशाब मेरे से छोटा वाई अनिल है ओवी शर्कल कब अधिकाई पले रहो इंटरनेशनल पली रहे तो उनसे तो आपने में हमें मिलाय है नहीं भी उन स जो कि इंटरनेशनल लेवल पर भी गए है तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट अभी अब हम अनिल भाई साब से मिलना चाहते है अनिल भाई साब युद्रे बैठा है साइदो वह आप यहान लग रहे है अच्छा यह आने लग रहे है ठीक है तो आप जितने भी दरसे का आप हम अनिल भाई साब से भी बात करेंगे इंटरनेशनल खिलाडी रहे हैं और उन से भी जाड़ेंगे कि आज के युग में खिलाडियों के लिए खेल कितना जुरूरी है करेंजियों बचैब एक परिवार से दो-दो इंटरनेशनल खिलाडवी कैसा लगता आपको मतलब आप बहार जाते हो जब आप से पूछते हैं बैवी आप इंटरनेशनल खेल के आए और देश के लिए किया तो आपको कैसा फिलोता है चार-पांच त्यार करें मारे खर्णाद एक परिवार से चयार पांच यहां पर होंगे तो आपके तो आपने कितनी मैनत करनी पड़े जिवे जागे सफलता मिला है तो आप अपना एडल किसे मानते हो अपनी इस काम्याभी के पिछे किस्त का अथ मानते हो मेरे बड़ा बाई है मेरी माता पिता जी है वाइफ है वे बाई सब है अपने सब कुछ परिवार ने पुरा सोयोग दिया गाहों का भी मेरे अंकल जी आपने सिरुवात करी थी सामने आप इदर सामने अज़ा सामने ही बात करेंके आप से भी तो सरे आपके गाहों से लड़कियों की टीम है बैदेख रहाँ ग्राउंड के पिछ्छे विदर उदर लड़किया घूम की यह किस खेल लाडिए यह यहां यहंदब तो लडकीयों ने आपके गाहों से सर कितनी उपलब दिया हासिल गी यह बश्यभ दो तीन लड़की तो मने पहले बताया आप दो तीन नटिव लेटी ने ने रहे ने लेट लगा है अरुसमें आपको मने पहले बता था अगी समय अमारा पना पानीपत के जोर सेक्टरी साब तो यहां पर आप देख सकते हो सरे बहुत सारे सभी बच्चे ड्रैस में हैं इंडराज खुद परचेज करते हैं यहां की कमेटी की तरफ से दी जाते हैं यहां पर कोई नए बच्चे परचेज करते हैं एक तो हमारे गरुजी है रोसन पहल वांजी जो इस्टेम वेस्टन डीज के अंदर हैं कुष्टी के इंटरनेशनल पलेर थे उन्होंने यह मारे कुष्टी करवाई थी उन्होंने तीन-चेर बार तुनोंने सपोंसर किया बच्चों को ऑदे दो तीन बारे का मारे सुल्तान सिंग भाई अस्ट्रेलिया में बड़े बाई उन्होंने दी थी मदल यहां पर एक मेरा बड़ा मित्तर है संदीप शिंग दिल्ली से एक बार उन्होंने तिन सो कीट दी थी बच्चों को मदल कोईन कोई आता रहता है जो बच्चों के लिए यहां पर योग देता है अब यहां पर च्यार दिन पर एक बाटर कुलर लगवा है वो रहा है वह अपने दो तीन छोटे बाई है एक बड़ा बाई सुरेंदर शिंग अमित शिंग और काड़ा उरफ सचीन उन्होंने इस वाटर कुलर कर लगवा उन्होंने मेरे पास्पोन किया अग पहलो आजी गरो अब तो करोना मारी चली है शर पूरे संसार में चली हुए भार देश में आप देख रहे हो कि एक खिलाडी को करोना के समय में अपने आपको किस तरीके से परीपेरे रखना चीए बाई सब्सक्राइब पहले तो बात आम बच्चों दोड़ा जादा ही कठे मत हो अकला बताओ महीं बचाओ इसमद में अपना मास्का प्रियोंग और सेनियॉट का प्रियों और इसन तो मीड जो आखरीक पर देह व उनको क्या संदेश देन ना चाते हो मैं तो आने वाले खिलाडियों से वाई सबी हर एक ही आपके आने वाले माली दम्सेक हो पराथना लांगना चाहूं और कोई भी चो नहे निशुरहला करना ब्रभाईट मैंठ करो हो ना कि मैडिशन का प्रिचोंक मेडिशन का प्रेएजरोम तो Creds You ६ेहँत है उर इस एतना इफेक्ट पड़ेगा आने वाले मां हमारी जनरेशन पर भी इसका बहुत प्रभाव पड़ने वाला है इसलिए मैडिसन बिल को भी ना करो मैनत करो देश्ची करो और जितना मैंनत करोगे ओंडियुकुण प्लेयर बने मेडिसन देश्ची करो चैने वाजी तो ये थे ह सब्सक्राइब